Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे पांच सबसे अच्छी depression की दवा के बारे में। तो और depression मतलब कि ऐसी कंडीशन की जिसके अंदर आप काफ़ी तनाव फील करते हैं, साथ में चिंता रहती है, डर लगता है और लाइफ में Sadness जैसा फील होता है और, और कई बार जो पेशेंट होता है उसको Panic attacks भी आता है। तो ये कंडीशन को ठीक करने के लिए जो दवाइयाँ यूज़ होती है उसके बारे में हम जानेंगे और उसमें से पांच सबसे बेस्ट मेडिकेशन कौन सी है depression की, तो उसकी स्टडी करते और सीखते हैं मेडिकेशंस के बारे में कि जो depression में यूज़ होती है। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, सीखिए अलग अलग बीमारियों के बारे में, उनके उपचार के बारे में, अ, कौन सी दवाइयाँ यूज़ होती हैं, उनके dose, side effect, warning, contraindication एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS के ऊपर मेडिसिन कोर्स के अंदर। तो, अ, Android user Android app download करें, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, या फिर 9016312020 नंबर पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। साथ ही हमारे सेकंड चैनल को सब्सक्राइब करें जिसका नाम है Hollywood to Hindi explain, link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो अब समझिए depression मतलब कि, अ, जिसको अवसाद भी कहा जाता है, या फिर ऐसी कंडीशन कि जिसके अंदर आपकी लाइफ के अंदर तनाव रहता है, चिंता रहती है, डर लगता है और आप जो है वो उदास महसूस करते हैं अपने आप को, Panic attacks आते हैं, Sadness जैसी कंडीशन फील होती है। तो और स्पेशली जो आपका मूड होता है वो डिप्रेस रहता है, या फिर जो रूटीन जो एक्टिविटीज़ होती है लाइफ की उसमें से आपका इंटरेस्ट जो है वो कम हो जाता है और इसको एक मेंटल हेल्थ डिसऑर्डर कहा जाता है कि जो एक, अ, मानसिक बीमारी है कि जो हमारे, अ, मेंटल हेल्थ से जुड़ा एक, अ, प्रॉब्लम है कि जिसको ट्रीट करना बहुत ही ज़रूरी है। तो, अ, इसके कारण क्या होता है कि आपकी जो डेली रूटीन लाइफ होती है उसके ऊपर असर पड़ती है और ये कंडीशन को अच्छे से डायग्नोस करना ज़रूरी होता है और साथों साथ उसकी ट्रीटमेंट करना भी। तो, अ, depression के ऊपर ऑलरेडी हमारा एक डिटेल VIDEO LECTURE अवेलेबल है जिसके लिंक आपको हम description box as well as comment box में दे देंगे। बट, और यहाँ पे हम समझने वाले हैं सिर्फ और सिर्फ पांच ऐसे बेस्ट मेडिकेशन की जो depression में यूज़ होती है। तो सबसे पहले है वो है, अ, सीटालोप्राम करके है, सेकंड एसिटालोप्राम, और नंबर तीन पे रहेगा फ्लुएक्सेटिन, और नंबर चार है पैरोक्सेटिन और नंबर पाँच वो है सर्टालिन। तो शुरुआत करते हैं सीटालोप्राम से। तो सीटालोप्राम जो है वो एंटी डिप्रेसेंट मेडिकेशन है कि जो एंटी डिप्रेशन क्लास के अंदर ऐसे कैटेगरी में आता है कि जिसको एसएसआरआई कहा जाता है, सिलेक्टिव सेरोटोनिन रीअपटेक इनहिबिटर की ब्रेन के जो ऐसे केमिकल्स रिलीज होते हैं कि जो स्पेशली रिस्पॉन्सिबल बनते हैं डिप्रेशन के लिए, तो उनके रिलीज़ को कम करके ये दवाई जो है वो काम करती है। और ये जो है वो प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन है। यहाँ पे आप देखो आर एक्स लिखा है, as well as red line भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो मेडिकल सुपरविज़न में ये मेडिकेशन जो है वो दी जाती है डिप्रेशन के पेशेंट को, और ये जो है वो नॉर्मल डिप्रेशन के साथों साथ जो मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर्स जो होते हैं, जिसको शॉर्ट में एमडीडी कहा जाता है, तो उसको भी ठीक करता है ये सीटालोप्राम। यहाँ पे आप उसका एक मार्केटेड फॉर्मुलेशन देखते सकते हैं और सीटोपाम करके के जो सीटालोप्राम के 20 मिलीग्राम्स के टैबलेट है, तो उसके डोज की हम बात करें तो 20 से लेकर 40 मिलीग्राम पर डे के हिसाब से उसका डोज जो है वो पेशेंट को दिया जाता है। और ये खास याद रखें आप कि ये एक एसएसआरआई क्लास का एंटी डिप्रेसेंट मेडिकेशन है। आगे सीखते हैं सेकंड मेडिकेशन जो है एसिटालोप्राम। तो एसिटालोप्राम भी एंटी डिप्रेसेंट ही है और वो भी एसएसआरआई क्लास का ही एंटी डिप्रेसेंट मेडिकेशन है, और उसका ये सिप्रालेक्स करके जो ब्रांड नेम है वो बहुत ही फेमस है। सिप्रालेक्स के नाम से ये मेडिकेशन जो है वो बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है और बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव एंटी डिप्रेसेंट मेडिकेशन है कि जो बहुत सारे मेंटल हेल्थ डिसऑर्डर्स को ठीक करते हैं, जैसे कि आपको anxiety है या फिर डिप्रेशन है या फिर आपको Panic attacks आते हैं, Sadness जैसा फील करते हैं, और जितने भी आपके सिम्टम्स है डिप्रेशन से जुड़े सभी को ठीक करने में एसिटालोप्राम हेल्प करता है। तो उसका जो डोज रहता है 10 से लेकर 20 मिलीग्राम पर डे के हिसाब से उसका जो है वो डोज रहता है। और यूजुअली जब भी ट्रीटमेंट स्टार्ट की जाती है तो लो डोज से की जाती है कि 10 एम जी पर डे से ही किया जाता है और ज़रूरत पड़ने पर ही उसका डोज जो है वो इंक्रीज़ किया जाता है। तो ये भी मेडिकेशन सीटालोप्राम की तरह ही ऐसे काम करते हैं कि जो केमिकल्स रिलीज़ होते हैं आपके ब्रेन में से कि जो स्पेशली डिप्रेशंस के सिम्टम्स के लिए रिस्पॉन्सिबल बनते हैं, उनकी एक्टिविटी को ब्लॉक करके एसिटालोप्राम अपना काम करता है। तीसरा है वो है फ्लुएक्सेटिन। तो फ्लुएक्सेटिन भी एसएसआरआई क्लास का ही मेडिकेशन है और ये सभी टाइप के डिप्रेशंस के सिम्टम्स, जैसे कि कई बार लोगों को ओबेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर की जिसको ओसीडी भी हम कहते हैं, उसको भी ठीक करता है। फिर bulimia की जो कंडीशन होती है, फिर डिप्रेशंस के जितने भी अलग अलग सिम्टम्स है सभी को फ्लुएक्सेटिन जो है वो ट्रीट करता है और उसका जो डोज रहता है वो 20 से लेकर 50 एम जी पर डे के हिसाब से रहता है।
तो यहाँ पे आप फ्लुएक्सेटिन का मार्केटेड फॉर्मेशन देख सकते हैं कि जो कैडिला फार्मास्यूटिकल्स बनाते हैं फ्लूडेक करके कि जो 20 एम जी के ये जो कैप्सूल्स है, तो ये पेशेंट जो है वो दिन में एक बार वंस अ डे या फिर दिन में दो बार के हिसाब से लेता है और वो भी मेडिकल सुपरविज़न में। वीडियो के बीच में मैं आपको बता दूं कि हमारे सेकंड चैनल को सब्सक्राइब करके हमें ज़रूर सपोर्ट करें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। चौथा जो मेडिकेशन है वो है पैरोक्सेटिन। तो पैरोक्सेटिन भी एक एंटी डिप्रेसेंट है कि जो selective serotonin reuptake inhibitor class का है और वो भी डिप्रेशन को ठीक करता है। फिर जो ओसीडी के जो सिम्टम्स होते हैं लाइक ओबेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर जो हम कहते हैं उसको ठीक करता है, Panic attacks, फिर anxiety को ठीक करेगा, पोस्ट ट्रॉमेटिक और स्ट्रेस डिसऑर्डर जो कहते हैं पी टी एस टी, और उसका जो डोज रहता है वो 20 से लेकर 50 एम जी पर डे के हिसाब से रहेगा। कि यहाँ पे आप देखो इंटास फार्मास्यूटिकल्स उसके 20 मिलीग्राम्स के भी टैबलेट बनाती है और पैक्सेप C R thirty seven point five मतलब कि उसके कंट्रोल रिलीज जो टैबलेट है वो भी बनाती है कि जो कंट्रोल रिलीज टैबलेट क्या करता है कि लंबे समय तक वो मेडिकेशन को आपके शरीर में जो है वो धीरे धीरे रिलीज़ करती है, तो वो वंस अ डे के हिसाब से ही ली जाती है। तो इस तरह से ये मेडिकेशन जो है वो मेडिकल सुपरविज़न में यूज़ होती है, because ये भी आप यहाँ पे देखो रेड लाइन देख सकते हैं और आर एक्स मतलब कि प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन है। पांचवा है वो है सर्टालिन। तो सर्टालिन भी एस एस आर आई और ये एक बहुत ही अच्छी और सेफ एंटी डिप्रेसेंट मेडिकेशन जो है वो कही जाती है और ये भी काफ़ी प्रिस्क्राइब होने वाली एंटी डिप्रेसेंट है कि जो डिप्रेशन को ठीक करेगी। जितने भी साइकियाट्रिक डिसऑर्डर है, मेंटल हेल्थ डिसऑर्डर है, panic disorder, post traumatic stress disorder, obsessive compulsive disorder वगैरह को ट्रीट करेगा। और इसका जो डोज रहता है 50 से लेकर 200 मिलीग्राम पर डे रहता है। और यूजुअली जब ट्रीटमेंट स्टार्ट होती है तो और लोअर डोज से ट्रीटमेंट स्टार्ट की जाती है कि लाइक पच्चीस एम जी की ये जो टैबलेट है तो दिन में दो बार पेशेंट खाता है या फिर दिन में तीन बार वो ले सकता है, बट मैक्सिमम 200 एम जी से ज़्यादा डोज जो है वो दिन में नहीं लेना चाहिए। अब ये दवाइयाँ कुछ साइड इफ़ेक्ट्स भी कर सकती है, जैसे कि आपको ऐसा फील कराए कि आप बीमार हैं या फिर आप बीमार हो रहे हैं, मतलब कि ऐसा फील करना या फिर बीमार हो रहे हैं ऐसा आपको लगता है। फिर इनडाइजेशन, जैसे खाना अच्छे से उस डाइजेस्ट नहीं होता ऐसा आप फील करते हैं, डिजीनेस जैसा फील करता है, या फिर जो सेडेशंस जो हम कहते हैं कि जैसे नींद आए ऐसा पेशेंट जो है वो फील करते हैं ये मेडिकेशन लेने के बाद। तो कुछ लोग उसके कारण ब्लर विज़न मतलब कि धुंधला देखना ऐसा फील करते हैं। गले में जो है वो ड्राइनेस आप फील करते हैं, मतलब कि गला सूख रहा है ऐसा कुछ लोग फील करते हैं। फिर एजिटेटेड कई बार फील होते हैं, या फिर सेकी या फिर एंसियस मतलब कि एजिटेटेड मतलब कि थोड़ा बहुत आपका बॉडी एजिटेशन कर रहा है, वाइब्रेशन कर रहा है, ऐसा फील कर सकते हैं। कुछ लोगों को डायरिया या फिर कुछ लोगों को कॉन्स्टिपेशन के कब्ज़ या फिर दस्त हो सकते हैं, और भूख कम होना और वेट लॉस होना, ऐसे कुछ साइड इफ़ेक्ट्स जो है वो ये मेडिकेशंस के हो सकते हैं कि जो पांच बेस्ट मेडिकेशन के लिस्ट में है और डिप्रेशन के इलाज में। तो मेडिसिन कोर्स में ऐसे ही सीखे दवाइयों के बेसिक यूज़ के बारे में, जाने उनके dose, side effect, warning, contraindications, सरल भाषा में एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो डिसीज एंड मेडिसिन कोर्स के लिए व्हाट्सएप करें हमें nine zero one six three one two zero two zero पे, या फिर डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं आप PHARMAROCKS। Android user Android app download कर पाएंगे, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। सेकंड चैनल को सब्सक्राइब करें हमारी और हमें सपोर्ट करें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, जिसका नाम है Hollywood to Hindi explain. Good luck and all the best.